हेलो फैमिली, कैसे हो? स्वागत है Poke Trainer के एक नए वीडियो में। तो गाइज आज का जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है, आज मैं आपको बताने वाला हूं, देखो Go Fest आने वाला है अगस्त मंथ में। अगर आप ग्लोबल को लेके चलो तो, तो गाइज लगभग आपके पास अभी भी वन मंथ से ज्यादा, लाइक 45 डेज आपके पास अभी भी है। तो ये 45 डेज आपको क्या करना है कि आप अच्छे से मेगा रेड कर पाओ, क्योंकि गाइज मेगा रेड में आने वाला है Mega Rayquaza and primal raid में आने वाला है primal Groudon and primal Kyogre. तो ये जो थ्री लेजेंडरी पोकेमॉन हमें रेड में मिलने वाला है, ये पोकेमॉन्स को अगर आप गेट करना चाहते हो, स्पेशली देखो ग्राउडॉन एंड कायोग्रे, पिछली बार जब ये दोनों पोकेमॉन primal रेड में आया था तो बहुत प्रॉब्लम हुआ था। क्या प्रॉब्लम? बहुत लोगों ने रेड किया था लेकिन जो primal एनर्जी है वो बहुत लोगों को नहीं मिला था। तो गाइज ये प्रॉब्लम इस बार भी हो सकता है। एंड गाइज रिस्क मत लेना, क्योंकि देखो रेड होने वाला है ओनली वन डे, ठीक है। ये जो primal रेड होगा ये सिर्फ एक दिन के लिए होगा, तो यहां पर कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो सिंपली आपको क्या करना चाहिए अभी से 45 डेज कि वो जो टोटल थ्री लेजेंडरी पोकेमॉन का रेड होगा वो आप अच्छे से कर पाओ एंड एनर्जीज को गेट कर पाओ। तो टोटल वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं, स्टेप टू स्टेप देखना। एंड गाइस ये वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि अगर आप ये वीडियो को अच्छे से वॉच करोगे तो आपका Go Fest बहुत ही अच्छा जाएगा, ठीक है। आपको हर एक पोकेमॉन मिलेगा एंड बहुत ही अच्छा आपका Go Fest जाएगा। तो वीडियो को देखते रहो, चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड बाजू में जो बेल नोटिफिकेशन है उसमें प्रेस कर दो, क्योंकि ये चैनल में आपको daily Pokemon Go related update, tips and tricks मिलता रहेगा, ठीक है। एंड वीडियो में लाइक जरूर कर देना, लाइक एम ये वीडियो का रखते हैं। अगर आप Go Fest के लिए एक्साइटेड हो तो एक लाइक करके मुझे ये बता दो कि हाँ आप लोग एक्साइटेड हो, ठीक है। तो जो जो एक्साइटेड हो लाइक जरूर कर देना। डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके फॉलो कर लेना एंड टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके ज्वाइन जरूर हो जाना, ठीक है। तो गाइस चलो शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो आपको जो अभी जो करना है, ठीक है, जितना भी जिम होता है आपका, जो कलर का जिम है, मतलब आप जो भी टीम से हो, अगर आप ब्लू टीम से हो तो आपको ब्लू टीम जिम में, मतलब ब्लू कलर जिम में जाके पोकेमॉन को रखना है। 20 करके पोकेमॉन हर एक जिम में रखना है। एंड गाइस अगर आप सजेशन चाहते हो कि कौन सा कंट्री अच्छा है पोकेमॉन स्टॉक करने के लिए जिम में, तो वो भी मैं अभी आपको बताता हूं। एंड उसके लिए आपको क्या करना है, देखो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है इंडिया में मुंबई, ठीक है। मुंबई में आपको टेलीपोर्ट होना है एंड वहां पर आप बहुत सारा ऐसा जिम देखोगे जो ज्यादातर एम्प्टी रहता है। एम्प्टी मतलब एक दो पोकेमॉन रहता है, तो आसानी से आप आपका जो पोकेमॉन है वहां पर रख पाओगे, ठीक है। प्लस आपको एक एक्स्ट्रा अकाउंट क्रिएट करके रखना है, मतलब pokemon go का अकाउंट, ठीक है। उससे आपको सिंपली क्या करना है मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि इंडिया में जब आप पोकेमॉन को रखोगे तो वो पोकेमॉन बहुत दिन रह जाता है, ठीक है। वहां पर बैटल उतना नहीं होता, जिम फाइट उतना नहीं होता, तो वो आपका पोकेमॉन रह जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, हर एक पोकेमॉन को डेली, मतलब एक दिन कंप्लीट होने के बाद आपका जो दूसरा अकाउंट है वो लोकेशन में जाके आपका जो जिम है वहां पर जो पोकेमॉन रहेगा उसको अलग एक अकाउंट से आपको डिफीट करना है, ठीक है। ये कहने का यही मतलब था कि आपको डेली पोके कॉइन्स कलेक्ट करना है। क्यों करना है वो मैं आपको बाद में बताता हूं।
आपको देखो डेली जो रेड पास हमें मिलता है, नॉर्मल रेड पास, वो आपको डेली यूज करना। अगर आप चाहो तो 1 स्टार रेड भी कर सकते हो, 3 स्टार रेड भी कर सकते हो, 5 स्टार मेगा आपकी मर्जी, लेकिन रेड आपको डेली करना है, क्योंकि देखो जो डेली रेड पास होता है उसको हम कलेक्ट नहीं कर पाते। एंड गाइस यहाँ पर मैं एक पॉइंट ऐड करता हूँ, बहुत लोग मुझे कमेंट करते हैं कि भाई मुझे डेली रेड पास नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि आपका जो बैग है वहां पर ऑलरेडी एक रेड पास रह चुका है, तो पहले उसको आपको यूज करना है। डेली रेड पास आप जमा नहीं कर सकते हो, डेली रेड पास आपको डेली यूज करना है, बस यही है फंडा और कुछ नहीं, ठीक है। तो डेली रेड पास जो आपको मिलेगा, एक्स्ट्रा रेड पास अभी यूज मत करो, डेली जो रेड पास आपको मिलता है वो यूज करके आप रेड करो। क्यों रेड करना है? क्योंकि रेड करने के बाद हमें जो मिलता है गोल्डन रसबेरी, तो ये गोल्डन रसबेरी अभी से कलेक्ट करना शुरू करो। क्यों करना है वो भी मैं आपको बाद में बताता हूं। अभी से आपको तो फर्स्ट जो काम करना है, आपको डेली अभी से जिम में पोकेमॉन रखना है एंड डेली दूसरा अकाउंट से डिफीट करना है, या अगर वो खुद ब खुद डिफीट हो गया तो वो तो बहुत ही अच्छा है। 50 पोके कॉइन्स आपको अभी से डेली कलेक्ट करना है, ठीक है। सेकेंड, आपको गोल्डन रसबेरी कलेक्ट करना है। कैसे करना है मैंने आपको बता दिया, रेड करना है, बस कुछ नहीं। एक्स्ट्रा रेड पास यूज बिल्कुल भी मत करना, जो आपको फ्री में डेली मिलता है उसको यूज करके आपको रेड करना है, ठीक है। थर्ड जो आपको करना है, देखो जो स्पेशल रिसर्च मिशन हमें मिलता है वहां पर जाना है एंड हर एक स्पेशल रिसर्च मिशन को कंप्लीट करना है एंड वहां से आपको जो प्रीमियम बैटल पास हमें मिलता है उसको अभी से कलेक्ट करना है। बहुत सारा ऐसा मिशन से आप देखोगे, देखो हर एक मिशन का पेज होता है, ठीक है। को, कोई भी मिशन सिंगल पेज का नहीं होता, 3 पेज, 4 पेज, 15 पेज ऐसा भी होता है, ठीक है। तो हर एक पेज में रिवॉर्ड्स भी अलग अलग मिलता है, लेकिन हर एक मिशन में एक ना एक मिशन ऐसा रहेगा जो कंप्लीट होने के बाद आपको प्रीमियम बैटल पास मिलेगा। तो आपको स्पेशल रिसर्च में अभी से हर एक मिशन को कंप्लीट करना है एंड ये जो प्रीमियम बैटल पास है उसको कलेक्ट करना है, ठीक है। तो गाइज ये तीनों काम अगर आप करोगे तो क्या होगा, देखो अभी मैं आपको बताता हूं। जब आप पोकी कॉइन्स को कलेक्ट करोगे तो आपके पास जाहिर है बहुत सारा पोकी कॉइन्स हो जाएगा। डेली अगर आप 50 करके करोगे तो आप 45 डेज में कितना कर सकते हो वो आप खुद ही कैलकुलेट कर लो, ठीक है। सेकेंड, गोल्डन रेस्पबेरी यूज करना है, वो क्यों करना है अभी मैं आपको बताता हूं, रुको। एंड स्पेशल रिसर्च को कंप्लीट करके आपको एटलीस्ट 5-6 आप प्रीमियम बैटल पास कलेक्ट कर सकते हो। अगर आपका कंप्लीट टोटली हो चुका है तो यहां पर ये जो ट्रिक्स है ये आपके लिए बिल्कुल काम नहीं करेगा अगर आपने टोटल स्पेशल रिसर्च जो मिशंस मिलता है वो कंप्लीट कर लिया, ठीक है, अभी के लिए, क्योंकि स्पेशल रिसर्च जो मिशन होता है वो अपडेटेड होता रहता है, ठीक है। फिलहाल के लिए अगर आपका कंप्लीट हो गया तो वहां पर आपका कोई ट्रिक काम नहीं करेगा। अभी गोल्डन रेस्पबेरी आपको क्यों कलेक्ट करना है, देखो, क्योंकि जब ये मेगा रेड होगा, मेगा रैक्वेजा आएगा, वो लगभग बहुत ही पावरफुल होने वाला है, ठीक है। तो उसको पकड़ने के लिए आपको वहां पर एक अमाउंट गोल्डन रेस्पबेरी तो लगेगा।
अभी आप अगर शाइनी गेट करना चाहते हो तो आप फाइव टू सिक्स बैटल तो करोगे, तो वहां पर बहुत सारा आपको गोल्डन रेस्पबेरी को यूज करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आपको पता है गोल्डन रेस्पबेरी कितना पावरफुल होता है। सेकेंड, अगर primal रेड में primal groudon एंड कायोग्रे को पकड़ना चाहते हो, स्पेशली मैं आपको बता दूं, आपको वहां पर एटलीस्ट फाइव टू सिक्स रेड तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर कोई भी इशू हुआ वो जो primal एनर्जी को लेके तो गड़बड़ हो सकता है, ठीक है। क्योंकि मैं आपको बताता हूं मेरा जो एक्सपीरियंस है, पिछली बार जब रेड आया था तो मैंने ग्राउडॉन का किया था, मेरे पास कायोग्रे का नहीं है, तो इस बार मैं कायोग्रे कलेक्ट करूंगा, ठीक है। तो ग्राउडॉन का किया था तो मुझे थ्री टोटल रेड करने के बाद वो जो एनर्जी है वो मिला था। फर्स्ट टू रेड में मुझे नहीं मिला था, नॉर्मल सिर्फ ग्राउडॉन मिला था, ठीक है। तीसरी बार मिला था एंड तभी मेरे पास गोल्डन रेस्पबेरी नहीं था, तो मेरा दो फर्स्ट जो दो ग्राउडॉन है वो मिस हो गया था। तो आपको एटलीस्ट कायोग्रे का भी थ्री टू फोर रेट करना है एंड ग्राउडॉन का भी ऐसा ही कुछ अमाउंट में आपको करना है अगर आप अगर आप primal एनर्जी गेट करना चाहते हो, ठीक है। कोई भी गड़बड़ होना नहीं चाहिए क्योंकि सिर्फ एक दिन के लिए होगा। और गाइज ये दोनों पोकेमॉन बहुत ही पावरफुल होने वाला है, तो उसको कैच करने के लिए आपको चाहिए गोल्डन रसबेरी, तो इसलिए मैंने आपको कहा अभी से गोल्डन रसबेरी कलेक्ट करना शुरू कर दो, ठीक है। एंड थर्ड जो पॉइंट है जो आपको रेड पासेस कलेक्ट करना है, तो जब आप बहुत सारा कॉइन्स को कलेक्ट कर लोगे तो आप वहां पर आराम से आप जो प्रीमियम बैटल पास आपको मिल, अगर आपका स्पेशल रिसर्च मिशंस कंप्लीट हो भी चुका है फिर भी आप कॉइन से अच्छा खासा जो रेड पासेस है उसको कलेक्ट कर पाओगे, ठीक है। मतलब वहां से आप बाई कर पाओगे, कॉइन से हम रेड पासेस को बाई कर सकते हैं। तो आपको ये जो तीनों काम है, ये तीनों काम को आपको एक साथ कंप्लीट करना है अभी से, अभी से आपको करना है, तो आपका जो Go Fest है वो बहुत ही स्मूथली जाएगा, ठीक है। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो में लाइक कर दो, लाइक एम कंप्लीट करो, मतलब लाइक करके आप मुझे बताओ आप कितने एक्साइटेड हो, एंड चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दो डेली अपकमिंग अपडेट्स पाने के लिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा।